हेलो बच्चों, how are you all? I hope सभी मजे में होंगे। और आज हम स्टडी करने वाले हैं हमारे एक और न्यू टॉपिक के बारे में हमारे इस चैप्टर के अंदर। So this is Priya Mishra and welcome to JR Juniors. तो ये लेक्चर है सभी फिफ्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए और इस लेक्चर के अंदर हम EVS 1 का चैप्टर नंबर 3 स्टडी कर रहे हैं कर रहे हैं इसलिए मैंने बोला है कि इससे पहले हमने दो लेक्चर को और देखा हुआ है जिसके अंदर हमने इस चैप्टर के पूरे बेसिक कॉन्सेप्ट को बढ़िया तरीके से क्लियर किया है। क्या क्या चीजें होती है, एटमॉस्फेयर क्या होता है, लिथोस्फीयर क्या होता है, हाइड्रोस्फीयर क्या होता है, ये सारी चीजें एग्जाम्पल के साथ बढ़िया तरीके से कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लिया है। सो अगर आप लोगों ने नहीं देखा हुआ है तो जल्दी से जाकर पहले दोनों लेक्चर्स को देखो, वो दोनों क्लियर हो जाएगा तो ये लेक्चर भी आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इजी हो जाएगा। ओके, चलो सो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, जिसमें हम कौन से चैप्टर के बारे में पढ़ रहे हैं, थर्ड चैप्टर के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसका नाम क्या है, the earth and the living world. हमारा अर्थ और जो ये हमारा पूरा लिविंग वर्ल्ड है, इस चीज के बारे में हम लोग वन बाय वन इस इस चैप्टर के अंदर हर एक कॉन्सेप्ट को स्टडी कर रहे हैं। ओके, चलो सो स्टार्ट करते हैं। हमने अब तक क्या क्या देखा हुआ था, हमने हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर सब कुछ देख लिया था, ठीक है। उसके बाद हमने मैंने आप लोगों को कुछ बेसिक चीजें बताई हुई थी जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे कितने कॉन्टिनेंट्स होते हैं, कॉन्टिनेंट्स किस तरह से बनते हैं, ठीक है, सारे कॉन्टिनेंट्स के नेम भी बताए हुए थे, हमारे अर्थ पे वाटर कितना प्रेजेंट है, ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को बताया था, लैंड कितना प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये सारी चीजों के बारे में हमने क्या किया था इन प्रीवियस लेक्चर, हम लोगों ने इन सारी चीजों के बारे में स्टडी किया हुआ था। ओके, I hope so सभी को याद जरूर से होगा, ठीक है। चलो तो आज हम लोग किस टॉपिक के बारे में स्टडी करने वाले हैं, सरफेस वाटर। अच्छा बच्चों, सरफेस का मतलब क्या होता है, हमारा जो जमीन है, लैंड, ठीक है। सरफेस क्या है, ये एक सरफेस है, ठीक है। अब इस सरफेस के ऊपर जो वाटर बहेगा, बहेगा मतलब <laughs> जो वाटर हम डालेंगे, ठीक है, सपोज इस सरफेस के ऊपर हमने कोई वाटर डाला हुआ है, वो जो बह रहा है, ठीक है, वो क्या कर रहा है, स्ट्रीमिंग कर रहा है, वो एक बह रहा है, एक वाटर बह रहा है, ठीक है। उन सभी वाटर को हम लोग किसके अंदर रख लेते हैं, इस सरफेस वाटर के अंदर रखते हैं, ठीक है। अब इस सरफेस वाटर के अंदर भी बहुत सारी चीजें आ जाती है, ठीक है। सरफेस वाटर के अंदर भी बहुत सारी चीजें आ जाती है, सिर्फ और सिर्फ एक वाटर का टाइप नहीं होता है, ठीक है। बहुत अलग अलग वेज में हमें वाटर देखने मिलते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक वे में हमें वाटर देखने नहीं मिलता है। जैसे कि आप लोगों ने झरने बहते हुए देखे हैं, झरने बहते हुए देखे होंगे, उसके बाद आपने नाले देखे होंगे छोटे छोटे जो नाले होते हैं, मतलब जहाँ पर थोड़ा सा क्लीन वाटर होता है और थोड़े थोड़े अमाउंट में वाटर्स रखे हुए होते हैं, मतलब जम गए होते हैं, मतलब जमा हुए होते हैं थोड़े थोड़े जगहों पे, जहाँ पे कई खड्डे वाली जो जगह होती है उन जगहों पे वाटर थोड़ा सा अटक जाता है, ठीक है। तो ऐसी जगह, ऐसी भी जगहें होती है, उसे क्या बोलते हैं, रील्स बोला जाता है, ठीक है। उसके साथ साथ बहुत सारे उससे थोड़े से बड़े जो वाटर वाली जगह होते हैं जहाँ पर थोड़े और वाटर बहुत मतलब लार्ज अमाउंट में थोड़ा सा ज़्यादा वाटर जम जाता है, उसे भी हम लोग, वो भी क्या आ जाता है, किसके अंदर आ जाता है, यही लैंड वाटर के अंदर आ जाता है, ठीक है। उसी के साथ साथ बड़े बड़े ग्लेशियर्स आ जाते हैं, वो सब भी पिघल कर क्या बन जाएंगे, वो सब पिघल कर पानी बन जाएंगे। और अगर जो बाई चांस ऐसा हो गया अचानक से, तो ये जो पूरा धरती है वो डगमग डगमग हो जाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा लोगों को, क्योंकि इतना बड़ा ग्लेशियर्स है, अगर वो बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट में पिघलना शुरू हो गया, अभी वो पिघल रहा है बट अभी अगर उसने बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट में वो अगर पिघल गया तो बहुत बड़ा सैलाब आ जाएगा, बहुत बड़ा तूफान आ जाएगा पानियों का, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग इस लेक्चर के अंदर मीन्स की इस टॉपिक के अंदर अच्छी तरह से स्टडी करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं हमारे रील्स के बारे में, ठीक है। लैंड वाटर क्या होता है? There are many streams of water following following over the land, ठीक है। बहुत सारे स्ट्रीमिंग ऑफ वाटर होते हैं जो कि लैंड पर क्या करते हैं, फैले हुए होते हैं। और जो ये वाटर होते हैं वो सॉल्टी नहीं होते, ठीक है। वो वाटर क्या होता है, सॉल्टी नहीं होते। जो ओशनिक वाटर्स होते हैं, ओशनिक वाटर जो होते हैं, सी वाटर जो होते हैं, वो बहुत ज़्यादा large amount of salty waters होते हैं, ठीक है। उसके अंदर बहुत ज़्यादा सॉल्ट प्रेजेंट होता है और उस वाटर को हम कंज्यूम नहीं कर सकते हैं। ये मैंने आप लोगों को पहले भी बताया हुआ है और अभी भी बता दिया, याद रख लेना। ओशनिक वाटर को हम कंज्यूम नहीं कर सकते, उसे हम पी नहीं सकते, because अगर हमने उसे पी लिया तो वो हमारे पूरे बॉडी को डिहाइड्रेट कर देगा और डिहाइड्रेशन की वजह से हम मर भी सकते हैं, ठीक है। तो इसी की वजह से हम ओशनिक वाटर को कंज्यूम नहीं करते हैं, ठीक है। चलो सो आगे बढ़ जाते हैं लैंड वाले वाटर के ऊपर, ठीक है। सो हमारे लैंड पर, मतलब कि हमारे अर्थ का जो लैंड है, उस लैंड के ऊपर बहुत सारा पानी बहता है, ठीक है। बहुत सारा पानी बहता है, अलग अलग तरह से पानी बहता है, ठीक है। और जो ये वाटर होता है वो सॉल्टी नहीं होता, और ये क्या होता है, ये फ्रेश वाटर होता है। क्या होता है, फ्रेश वाटर होता है। और इस वाटर को हम कंज्यूम करते हैं, इसी वाटर को हम पीते हैं, साफ कर कर क्लीन करके इन्हीं वाटर्स को हम लोग पीते हैं। जैसे बारिश आती है तो जो बारिश का पानी होता है वो किसी जगह पर इकट्ठा हो जाता है, ठीक है। उस पानी को जो इकट्ठा हुए पानी रहते हैं उसे सप्लाई कर कर उसे अच्छी तरह से प्रोसेस करते हैं, उसके अंदर दवाई या प्रोसीजर होते हैं, कुछ चीज़ों कुछ चीज़ों चीज़ों को उसके अंदर केमिकल्स वगैरह कुछ डालकर क्या करते हैं, उसे क्लीन किया जाता है, ठीक है। और उस क्लीन वाटर को लोगों के घर घर तक नल से पहुंचाया जाता है, ठीक है। अब वो पानी को भी लोग क्या करते हैं, आजकल फिल्टर यूज करते हैं, ठीक है। सो फिल्टर आरओ वगैरह आप लोगों ने देखा होगा, आपके घर में भी होगा। तो उसके अंदर आता है वो वाटर, और उस वाटर को भी हम एक और बार क्लीन करते हैं, जिसकी वजह से वो वाटर पूरी तरह से प्योर एंड फ्रेश वाटर बन जाता है, जो कि हम इजीली कंज्यूम कर सकते हैं और वो हमारी बॉडी के लिए बिल्कुल भी नुकसान ना नुकसान नहीं पहुंचाता है, ठीक है।
वो एकदम ही अच्छा वाटर होता है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ वाटर्स होते हैं। साथ ही साथ वाटर्स में बहुत सारे मेनी ऑफ स्ट्रीम्स होते हैं वाटर के, जैसे रील्स हो गए, ठीक है, रील्स हो गए, ब्रुक्स हो गए, स्ट्रीम्स हो गए, ठीक है। और ये सारे को मिलाकर, ठीक है, ये जो क्या है, रील्स है, ब्रोक्स है, स्ट्रीम्स है, इन सभी को मिलाकर क्या बन जाता है, इन सभी को मिलाकर बन जाता है रिवर। क्या बन जाता है, रिवर बन जाता है। क्या बन जाता है, इन सभी को ज्वाइन करके क्या बन जाता है बच्चों, सभी को मैं बॉयज बोलने वाली थी, क्या बन जाता है बॉयज। चलो अगर आप बॉयज हो तो फटाफट से बता दो क्या बनेगा, क्या बनेगा, रिवर बन जाएगा। इन सभी को ज्वाइंट करके क्या बन जाता है, रिवर बन जाता है। और इस रिवर जो, ये जो रिवर्स होते हैं, ये सारे रिवर्स अगर जो बहुत सारे अलग अलग रिवर्स को जो जोड़ देंगे, ठीक है, बहुत सारे अलग अलग रिवर्स के ज्वाइनिंग से क्या बन जाता है, क्या बनेगा उससे, ट्रिब्यूट, हाँ ट्रिब्यूटरीज, ठीक है, उसको ज्वाइंट करके, मतलब जैसे हमने बहुत सारे छोटे छोटे नदी नालों, इन सभी को छोटे छोटे जितने भी नदी नाले हैं उन सभी को जोड़कर क्या बन जाता है, इन सभी को जोड़कर बन जाता है रिवर। और इस बहुत सारे बिगेस्ट रिवर्स को, मतलब कि बहुत सारे बड़े बड़े रिवर्स को जोड़ करके एक बहुत बड़ा एट्रीब्यूट्स बन जाता है, सॉरी ट्रिब्यूट्स बन जाता है। और ये बहुत बड़ा जो ट्रिब्यूट होता है वो जो छोटी नदियां होती हैं उन सभी के जोड़ने से बनता है, ठीक है। सो वो क्या होगा, वो बहुत ही ज्यादा बड़ा होगा, ठीक है। तो जो ट्रिब्यूट्स होता है वो बहुत ज्यादा बड़ा होता है, ठीक है, याद रख लेना आपको। क्या याद रखना है कि ये जो तीनों होते हैं इनके जुड़ने से क्या बन जाता है, इनके ज्वाइनिंग से बन जाता है रिवर, और बहुत सारे रिवर्स के जुड़ने से बन जाता है एक बिग, एक लार्ज क्या बन जाता है, ट्रिब्यूट्स बन जाता है, ठीक है। याद रख लेना इस चीज को, इससे आपको ध्यान में रहेगा तो आप इसी कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगर आपको सपोज क्वेश्चन आ गया कि सरफेस वाटर एक्सप्लेन करो, ठीक है, तो आप इस चीज को एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाए बच्चों, आगे क्या दिया हुआ है हमें, इन सारे वाटर्स को मिलाया जाता है। उसके साथ साथ आपने वाटरफॉल देखा होगा, जहां पर भी नदी का जो नदी का जो बहाव होता है, ठीक है, नदी जो बहता है और वो जो नदी का बहाव होता है वो नीचे की तरफ अगर होता है, ठीक है, जैसे suppose this is our land, ठीक है, ये क्या है हमारा लैंड है, और अगर ये लैंड कहीं कहीं पे पहाड़ी इलाके होते हैं, कहीं कहीं पे ढलान वाली जगह होती है, सपोज यहाँ पर हमारी ढलान वाली जगह है और नीचे में क्या है, अगेन लैंड है, सो यहाँ पर क्या हो सकता है बच्चों, यहाँ पर जो पानी बह रहा है, ठीक है, यहाँ पर जो पानी बह रहा है वो क्या हो जाएगा, नीचे फॉल होगा। क्या होगा नीचे, यहाँ पर जो वाटर होगा वो नीचे क्या होगा, फॉल होगा, और नीचे जो इस तरह से बहेगा, इस तरह से जो वाटर बहेगा उसे क्या कहते हैं, वाटरफॉल कहते हैं। तो जो ये वाटरफॉल होता है ये भी क्या होता है, हमारी बॉडी के लिए अच्छा होता है, इसे हम पी सकते हैं, ठीक है। ये जो वाटरफॉल वाले जो वाटर्स होते हैं उन वाटर्स को भी हम कंज्यूम कर सकते हैं, ये भी मीठा पानी होता है, ये सॉल्टी वाटर बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है। और बाकी बहुत सारे जो अलग अलग रिवर्स होते हैं, बड़े बड़े अलग अलग जो रिवर्स होते हैं वो सारे जाकर ओशन में मिल जाते हैं, ठीक है। कहाँ पर मिल जाते हैं, ओशंस में मिल जाते हैं, ओके।
याद रख लेना इस कॉन्सेप्ट को, यहाँ पर हमारा ये कॉन्सेप्ट बढ़िया तरीके से क्लियर हो रहा है, ठीक है, समझ गया? आई होप सो इतना बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा। ओके, आगे बढ़ जाते हैं, इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पर हमने कंप्लीट कर दिया। अब आगे बढ़ेंगे, आगे हम कुछ और न्यू चीजों के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। सरफेस वाटर सिर्फ इतना छोटा सा टॉपिक नहीं है, इसके अंदर और भी बहुत सारी चीजें आती है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आ जाता है लेक, ठीक है बच्चों। लेक, लेक क्या होता है आप लोगों ने देखा हुआ है, तालाब, लेक मतलब जो हिंदी में बोला जाता है तालाब बोला जाता है लेक्स को, ठीक है। आप लोगों ने देखा हुआ है कमल खिलते हुए, बहुत सुंदर, जहाँ पे भी बहुत गहराई वाली कोई जगह होती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा गहरा जगह होता है, या फिर आ, खाई वाली जो जगह होती है, जहाँ पर भी बहुत ज़्यादा खाई होता है हमारे लैंड के ऊपर। Suppose this is our land, और इस लैंड में अचानक से एक खड्डे वाली जगह है, बहुत नीचे तक खड्डे वाली जगह है, एंड अगेन यहाँ पर क्या है, और ये पूरा किससे है, ज़मीन से मिला हुआ है, ठीक है। ये खड्डे वाली ज़मीन, ये खड्डे वाला क्या है, खड्डा, ये पूरी ज़मीन से बना हुआ है, ठीक है। इसके अंदर कोई आ, पत्थर वगैरह नहीं, मतलब बनाया हुआ नहीं है इसे, ये ऑलरेडी बना हुआ है, ठीक है। सो इसमें क्या होगा, यहाँ से रिसाव होकर, मतलब यहाँ से पानी पानी क्या होगा, इससे धीरे धीरे क्या होगा, इकट्ठा होगा, और इसके अंदर क्या हो जाता है, वाटर भर जाता है। क्या हो जाता है बच्चों, वाटर भर जाता है इसके अंदर, पानी पूरी तरह से इसके अंदर भर जाता है। और यही, इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे हम लेक्स कहते हैं, ठीक है। ये जो लेक वाटर होता है ये भी क्या होता है, कंज्यूम करने के लिए थोड़ा सा ठीक होता है, बट अभी के टाइम पर बहुत ज़्यादा गंदगी फैलने की वजह से इस लेक वाटर में क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा गंदगी आ जाती है, मच्छर आ जाते हैं इसके आसपास, और छोटे कीड़े मकोड़े वगैरह, छोटे छोटे जो इंसेक्ट्स होते हैं, ये सब होने के कारण हम लोग इस वाटर को डायरेक्टली कंज्यूम नहीं करते हैं। बट जहाँ पर पानी का प्रॉब्लम है वहाँ पर लोग तालाबों में जाते हैं, वहाँ पर कपड़े धोते हैं, बर्तन धोते हैं और नहाते भी हैं, साथ ही साथ कुछ और चीज़ें भी वो वहाँ पर करते हैं, ठीक है। उसका पानी भी लेते हैं, ठीक है, घर के कामों के लिए यूज़ करते हैं। किन जगहों पर, जहाँ पर वाटर का बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो उन जगहों पर इस वाटर को भी यूज़ किया जाता है उनके डेली लाइफ में, ठीक है। तो यही सारे हमारे क्या है, जो ये आ, एक एक तरह का वाटर बॉडीज है, ठीक है। ये भी लेक भी क्या है, एक तरह का वाटर बॉडी है जो कि डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे पाया जाता है, ठीक है। ज़्यादातर ये गाँवों के अंदर पाया जाता है, कुछ जगहों पे भी, कुछ शहरों में भी पाया जाता है। जैसे अगर आप लोगों के आसपास कोई लेक है तो आप लोग नाम बता सकते हैं कि ये कौन सा लेक है, ठीक है। चलो, सो हमारे यहाँ पर भी है लेक, कुछ लेक्स हमें भी देखने मिलते हैं, तो आप लोगों के यहाँ पर भी ज़रूर से होंगे, ठीक है। सो ये इसे ही हम क्या कहते हैं, लेक कहते हैं, ठीक है। और इसके अंदर ही गुलाब खिलता है, बहुत सुंदर सा लगता है लेक्स के अंदर, आप लोगों ने देखा होगा गुलाब खिलता है, ठीक है, बहुत सुंदर, गुलाब नहीं, सॉरी गुलाब नहीं, कमल खिलता है, कल कमल खिलता है, कमल, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा प्रिटी दिखता है वो। ओके चलो, सो आई होप सो ये आप लोगों को बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा। ये भी क्या है, एक वाटर बॉडी है जो कि फॉर्म होता है हमारे किसके अंदर, नॉर्मली जो लो लाइंग जो एरिया होते हैं, मतलब कि जो खड्डी वाली जो जगह पाई जाती है, जगहों पे नॉर्मल समतल वाली जगह पर अगर कोई खड्डे वाला जगह दिख जाता है तो उसके अंदर पानी इकट्ठा हो जाता है और उस पानी से ही वो पानी ही क्या बन जाता है, लेक वाटर बन जाता है। तो ये भी क्या है, एक वाटर बॉडी। ओके, चलो इतना क्लियर हो गया। आगे बढ़े, आगे कौन सा टॉपिक है हमें दिया हुआ, water in the form of ice. Water in the form of ice, मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि हमारे अर्थ पर आइस के फॉर्म में बहुत सारा वाटर है। जैसे अगर आप लोगों को मैंने अभी अभी बताया हुआ था क्या, ग्लेशियर्स, ठीक है, अगर वो पिघल गए तो बहुत बड़ा सुनामी, बहुत बड़ा तूफान आ जाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा पानी एक साथ आ जाने की वजह से पूरी तरह से जो जो अर्थ का सरफेस है वो उस वो उसे अडेप्ट नहीं कर पाएगा, वो उसे बर्दाश्त नहीं कर पाएगा और अर्थ का जो कंडीशन है वो पूरी तरह से ख़राब होने लग जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा सन के आने की वजह से, सन का जो रोशनी है, ठीक है, इसके आने की वजह से गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। आप लोग नोटिस करते होंगे कि अभी के टाइम पर गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है, ठीक है। तो इसकी वजह से ग्लेशियर्स बहुत ज़्यादा पिघल रहे हैं। साथ ही साथ ये आप लोगों को जो ठंडी जगहों वाले जो इलाके होते हैं, ठीक है, जैसे अगर आपने कश्मीर वगैरह का एग्जाम्पल ले लिया या फिर हिमाचल प्रदेश का एग्जाम्पल ले लिया, तो ऐसी जगहों पर बहुत ज़्यादा आइस पाया जाता है, ठीक है। और जो ये आइस होते हैं वो बादलों के अंदर भी होते हैं और इसकी वजह से वहाँ पर क्या होता है, स्नोफॉल होता है, ठीक है। इसकी वजह से ही वहाँ पर क्या होता है, स्नोफॉल होता है। जैसे हमारे यहाँ पर बारिश के मौसम में पानी बहता है, ठीक है, हमारे यहाँ पर क्या आता है, बादलों में से क्या आता है, बादलों में से हमारे यहाँ पर पानी की बूंदें गिरती है और उनके वहाँ पर क्या होती है, ऐसे जो बहुत ज़्यादा ठंडी वाली जगह होती है जहाँ पर माइनस में टेम्परेचर होता है, ठीक है, बहुत ही कम टेम्परेचर होता है। बट हमारे यहाँ पर नॉर्मल मुंबई में, मैं मुंबई में हूँ, अगर आप किसी और जगह पे हो तो आप लोग अपने यहाँ का कंडीशन बताइए, बट मैं मुंबई में हूँ और हमारे यहाँ पर बहुत ही बुरी तरह से बारिश आती है, बहुत ज़्यादा बुरी तरह से बारिश आती है, एकदम खतरनाक बारिश, ठीक है। बट यहाँ का टेम्परेचर भी ज़्यादा होता है, ठीक है। बट बाकी जो दूसरी हिमाचल वगैरह का साइड है, ठीक है, जम्मू कश्मीर हो गया, तो ऐसी जगहों पर बहुत ही सुंदर तरीके से स्नोफॉल होता है। किस तरह से, बहुत ही सुंदर तरीके से क्या होता है, यहाँ पर स्नोफॉल होता है, जो कि बोलते हैं ना बहुत ही प्यारा सा होता है, बहुत ही अच्छा वाइट वाइट सा पूरा दिखता है। जैसे अगर आप लोगों ने कश्मीर वगैरह के पिक्चर्स देखे होंगे या फिर अगर आप घूमने गए होंगे, मैं तो अभी तक घूमने नहीं गई हूँ, बट अगर आप लोग गए होंगे तो ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है, बादलों में भी आइस बने हुए होते हैं और इसकी वजह से वहाँ पर क्या होता है, स्नोफॉल होता है, आइस की बारिश होती है, ठीक है। तो ऐसी कुछ ठंडी वाली जगहों पर होता है। और ये वाटर, ये आप लोगों को जो वहाँ पर जो रिवर्स होते हैं, ठीक है, वहाँ पर जो रिवर्स बड़े बड़े होते हैं वहाँ पर भी पानी पूरी तरह से जम जाता है, ठीक है, पानी पूरी तरह से जमे हुए फॉर्म में होता है और वहाँ पर वो पानी का बोलते हैं ना एक लेयर जैसे बन जाता है, बहुत ही मोटा लेयर बन जाता है, आइस का लेयर बन जाता है, ठीक है। और उस आइस के आइस के लेयर के ऊपर ही आप लोग बोलते हैं ना वो स्केटिंग बोलते हैं या तो कुछ तो भी बोलते हैं ना, जो करते हैं उस पर फिसलते हैं, तो वो चीज़ की जाती है वहाँ पर। आप लोगों ने पिक्चर्स या मूवीज़ वगैरह में आप लोगों ने देखा ही होगा। तो ये सारी चीज़ें कुछ जगहों पर होती है, ठीक है, जो ठंडी ठंडी वाली जगह है, ठीक है। हमारे यहाँ पर ये सब चीज़ों का कोई ख्वाब भी नहीं देख सकता, सपने भी, भी नहीं आएगा, ठीक है। चलो आगे देख ले, आगे देख लेते हैं हम लोग ग्राउंड वाटर। ग्राउंड वाटर अभी हमने कौन सा देखा था, लेक के बारे में देख लिया था, फिर हमने आइस वाले वाटर के बारे में, मतलब कहाँ कहाँ पर आइस वाले वाटर, आइस के फॉर्म में हमें वाटर दिखाई देते हैं, वो चीज़ें भी हमने यहाँ पर कंप्लीट कर ली। अब हम लोग ग्राउंड वाटर देखेंगे। ग्राउंड वाटर क्या होता है बच्चों, जैसे सपोज ये भी एक ग्राउंड वाटर का एग्जाम्पल है, ठीक है, ये भी क्या है, एक ग्राउंड वाटर का एग्जाम्पल है। यहाँ पर क्या होता है बच्चों, यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है क्या होता है यहाँ पर। सपोज कि ये आपका क्या है, ये आपका ग्राउंड है, ठीक है, ये आपकी धरती माता है, ये आपका ग्राउंड है, और इस ग्राउंड में क्या होगा, इस ग्राउंड में नीचे से, ठीक है, ग्राउंड मतलब इस लैंड के ऊपर अंदर भी लैंड लैंड जो है ये हमारा, इस लैंड के नीचे का जो साइड होता है, ठीक है, नीचे का जो साइड होता है, हाइड्रोस्फीयर के बारे में मैंने आप लोग को बताया हुआ है, ठीक है। तो लैंड के नीचे भी पानी होता है, ठीक है, लैंड के नीचे भी क्या होता है, पानी होता है। और जब भी जब भी कोई खड्डे वाली जगह बन जाती है तो वो पानी का रिसाव होता है, ठीक है, वो पानी ऊपर धीरे धीरे आता है और वो पानी धीरे धीरे ऊपर आकर जमने लग जाता है, ठीक है। मतलब जैसे सपोज ये अंदर से पानी आता है, अंदर से अगर पानी आएगा यहाँ पर तो क्या हो जाएगा, ये पानी धीरे धीरे बढ़ता चले जाएगा, इस तरह से ये पानी धीरे धीरे बढ़ता चले जाएगा और पूरा फ्लो ऊपर तक आ जाता है, ठीक है। तो यही सब क्या होते हैं, ये सारे ग्राउंड वाटर होते हैं। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट ग्राउंड वाटर्स आप लोगों को दिखाई देंगे नॉर्मली जो लैंड के ऊपर होते हैं, नीचे से पानी बह के। जैसे अगर आप लोगों ने, अगर आप नॉर्मल गली वाली जगहों पे रहते हो, ठीक है, नॉर्मल गली वाली जगहों पे रहोगे ना तो आप लोगों को पता चलेगा कि वहाँ पर क्या किया जाता है, बोर्डिंग बनाया जाता है, ठीक है। वो बोर्डिंग जो बनता है ना उसमें पाइप डाला जाता है और कहाँ तक पानी आता है वहाँ तक पाइप डाला जाता है और वो मोटर की हेल्प से पानी को खींचता है नीचे से, ठीक है। सो वही क्या हो जाता है, वो वही सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ जाएगी कि नीचे भी अंदर भी ग्राउंड मतलब लैंड के नीचे में भी क्या होता है, वाटर होता है, उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, ग्राउंड वाटर बोलते हैं, ठीक है। और वो ग्राउंड वाटर भी हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा सही होता है। उन्हीं वाटर्स को हम क्या करते हैं, अपनी डेली लाइफ में कंज्यूम करते हैं। जो भी आप पानी पीते हो वो क्या होता है, वो ग्राउंड वाटर्स ही होते हैं, ठीक है। चलो आई होप सो इतना बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। इसका लेक एग्जाम्पल है, ठीक है, साथ ही साथ आप लोगों ने बहुत सारे अलग अलग कुएं वगैरह देखे होंगे, ठीक है, यही सारी चीजें इसके एग्जाम्पल है, ठीक है। रिवर्स हो गए, ठीक है, तो यही सारी चीजें इसके एग्जाम्पल्स होते हैं। ओके चलो आई होप सो आप सभी को बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। समझ में आया, वीडियो को लाइक जरूर से करना है, सारे दोस्तों को शेयर जरूर से करना है और अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब तो बिल्कुल भी करना भूलना मत। ओके चलो तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट न्यू टॉपिक के साथ।